वीडियो द्वारा आपको किसी भी प्रकार की जानकारी प्राप्त हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए बात करते हैं भगवान परशुराम की। त्रेता युग में एक ब्राह्मण ऋषि के यहाँ जन्मे परशुराम जी की माता का नाम रेणुका और पिता का नाम श्री जमदग्नि था। विष्णु पुराण के अनुसार परशुराम जी का मूल नाम राम था, किंतु जब भगवान शिव ने उन्हें अपना परशु नामक अस्त्र प्रदान किया तभी से उनका नाम परशुराम जी हो गया। कहा जाता है कि परशुराम भगवान विष्णु के छठे अवतार थे। दोस्तों, परशुराम को न्याय का देवता माना जाता है। वह अपने माता-पिता के आज्ञाकारी पुत्र थे। परशुराम ने एक बार अपने पिता के कहने पर अपनी माता का वध कर दिया था। इस कारण उन्हें मातृ हत्या का पाप भी लगा। कहा जाता है कि फिर उन्होंने भगवान शिव की अखंड तपस्या की, उसके पश्चात माता की हत्या के पाप से मुक्त हो पाए। परशुराम जी का उल्लेख रामायण, महाभारत, भागवत पुराण और कल्कि पुराण इत्यादि अनेक ग्रंथों में किया गया है। वे अहंकारी और धृष्ट है है वंशी क्षत्रियों का पृथ्वी से 21 बार संहार करने के लिए प्रसिद्ध हैं। वे धरती पर वैदिक संस्कृति का प्रचार प्रसार करना चाहते थे। कहा जाता है कि भारत के अधिकांश ग्राम उन्हीं के द्वारा बसाए गए, जैसे कि कोंकण, गोवा एवं केरल। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान परशुराम ने तीर चलाकर गुजरात से लेकर केरला तक समुद्र को पीछे धकेलते हुए नई भूमि का निर्माण किया। परशुराम का मुख्य अस्त्र कुल्हाड़ी माना जाता है। इसे फरसा कहा जाता है। परशुराम ब्राह्मण कुल में जन्मे थे, परंतु उन्हें युद्ध में अधिक रुचि थी। भगवान परशुराम जी ने महाभारत के समय में भीष्म पितामह, गुरु द्रोणाचार्य एवं कर्ण आदि को शस्त्र एवं अस्त्र की शिक्षा प्रदान की, इसलिए वे इन सभी महानुभाव के गुरु कहे जाते हैं। भगवान परशुराम का जन्मोत्सव हर साल शुक्ल पक्ष की अक्षय तृतीया को मनाया जाता है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार भगवान परशुराम अन्य देवताओं के विपरीत अभी भी पृथ्वी पर रहते हैं, इसलिए अन्य देवताओं की तरह परशुराम की पूजा नहीं की जाती है। कहा जाता है कि महर्षि कश्यप के आदेशानुसार भगवान परशुराम महेंद्र पर्वत पर चले गए और आज भी वहीं पर निवास करते हैं। ऐसी ही इंफॉर्मेशन वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हम आपके बीच ऐसे ही वीडियोस और लाते रहेंगे। दोस्तों, इस चैनल का उद्देश्य महान भारत की महानता और संस्कृति को दर्शाना है। वीडियो किसी भी जाति के पक्ष और विपक्ष में नहीं बनाई जाती है। हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको अच्छी लगे तो चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें।